नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं भाग्य चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। आज साल का अंतिम सूर्य ग्रहण लगने वाला है और इसका प्रभाव देश दुनिया पर अलग अलग राशियों पर गहराई से पड़ेगा। तो आज के कार्यक्रम में हम जानेंगे कि सूर्य ग्रहण का प्रभाव अलग अलग राशियों पर कैसा पड़ने वाला है और अगर आपके लिए प्रभाव शुभ नहीं है तो कौन से उपाय किए जाएं जिससे ग्रहण के नुकसान आपको प्रभावित ना करें। बात करेंगे बारह राशि के लोगों के दैनिक राशिफल की और जानेंगे कि उनके लिए आज का दिन कैसा जाने की संभावना बनती है। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि इस बार सूर्य ग्रहण का मामला क्या है। देखिए, इस बार सूर्य ग्रहण चौदह अक्टूबर को लगेगा, यानी आज रात में लगेगा। इसकी शुरुआत होगी आज रात में भारतीय समय से आठ बजकर तैंतीस मिनट पे। इस सूर्य ग्रहण का मध्य समय होगा रात में ग्यारह बज के उनतीस मिनट पर और इस ग्रहण का समापन होगा पंद्रह अक्टूबर की शुरुआत जब हो जाएगी मध्यरात्रि में तो दो बज के पच्चीस मिनट पर इस ग्रहण का समापन हो जाएगा। ये ग्रहण कन्या राशि और चित्रा नक्षत्र में लगेगा और ये वलयाकार सूर्य ग्रहण है जो भारत में दिखाई नहीं देगा। अब चूंकि ये भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए किसी तरह के सूतक के नियम इस ग्रहण की वजह से लागू नहीं होंगे। आपको किसी तरह के सावधानी का पालन करने की जरूरत नहीं है। अलग अलग राशियों पर इस ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ेगा उस पर एक नजर डालेंगे, लेकिन उसके पहले मेष, वृषभ, मिथुन और कर्क राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। मेष राशि, व्यस्तता आपकी बढ़ी रहेगी, धन लाभ के योग बन रहे हैं, पारिवारिक स्थिति में आपके सुधार होगा। खाने पीने की वस्तु का अगर दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। वृषभ राशि, धन लाभ के योग बन रहे हैं, मानसिक चिंता आपकी दूर होगी, परिवार का सहयोग बना रहेगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। मिथुन राशि, स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें, वाद विवाद से बचाव करें और वाहन सावधानी से चलाएंगे। शनि मंत्र का अगर जप कर लें, ओम शं शनैश्चराय नमः, तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी। कर्क राशि, धन का लाभ होता दिख रहा है, रुके हुए काम आपके पूरे होंगे, छोटी यात्रा आपकी इस समय हो सकती है।
खाने पीने की वस्तुओं का अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। अब ये जानते हैं कि अलग-अलग राशियों पर इस ग्रहण का कैसा प्रभाव पड़ेगा। देखिए, मेष राशि वालों के लिए ग्रहण अच्छा है। मेष राशि वालों को हर तरफ से सफलता मिलेगी। वृषभ राशि वाले अपने व्यापार का ध्यान रखेंगे और अपने चोट चपेट का ध्यान बनाए रखेंगे। मिथुन राशि वालों को अपने स्वास्थ्य का इस समय बहुत ध्यान बनाए रखना होगा। कर्क राशि के लोगों के करियर में बदलाव होगा और उनके लिए धन लाभ के योग बन पाएंगे। सिंह राशि वालों को तनाव और स्वास्थ्य की समस्या हो सकती है, जिसका उनको ध्यान बनाए रखना होगा। कन्या राशि वालों को स्वास्थ्य की समस्या से और चोट चपेट से बचाव करना होगा। तुला राशि वालों को अपयश से बचना होगा और दुर्घटनाओं का ध्यान रखना होगा। वृश्चिक राशि वालों के महत्वपूर्ण काम इस समय बनेंगे और उनके जीवन की रुकावटें दूर होंगी। धनु राशि वालों को इस समय करियर में कोई बड़ा लाभ निश्चित रूप से हो सकता है। मकर राशि वालों को इस समय अपने स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखना होगा और कुंभ राशि वालों को इस समय पारिवारिक समस्याओं का बहुत ध्यान रखना चाहिए। मीन राशि वालों को अपने वैवाहिक और पारिवारिक जीवन का ध्यान जरूर रखना चाहिए। तो सूर्य ग्रहण का प्रभाव अलग-अलग राशियों पर अगले एक महीने तक किस तरह पड़ सकता है वो हमने आपको बताया। अब जान लेते हैं सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। सिंह राशि, नौकरी में पदोन्नति होगी आपकी, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, परिवार में मंगल कार्य होंगे। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। कन्या राशि, स्वास्थ्य अच्छा होता जाएगा, करियर की समस्या हल होगी, धन लाभ के योग बन रहे हैं। पीपल के वृक्ष में जल अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। तुला राशि, स्वास्थ्य का ध्यान बनाए रखें। संतान पक्ष की चिंता आपको हो सकती है, यात्रा में सावधानी बनाए रखिएगा।
शनि मंत्र का अगर आप जप करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। वृश्चिक राशि, काम की रुकावट दूर होगी, धन लाभ के योग बन रहे हैं, पद प्रतिष्ठा का लाभ होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। अब ये जानते हैं कि अगर इस सूर्य ग्रहण के प्रभाव आपके लिए अशुभ हैं तो कौन से उपाय अगले एक महीने तक किए जाएं जिससे इस सूर्य ग्रहण का दुष्प्रभाव, नकारात्मक प्रभाव जीवन पर न पड़े। ग्रहण के दौरान अपने गुरु मंत्र और सूर्य मंत्र का जप करिएगा। ग्रहण के बाद यानी पंद्रह तारीख को अर्ली मॉर्निंग स्नान जरूर करें। इसके बाद सूर्य संबंधी वस्तुओं का दान करें। गुड़, गेहूं, आटा या तांबे के बर्तनों का दान करना सबसे ज्यादा शुभ होगा। मैं आपको बता दूं कि सूर्य ग्रहण का प्रभाव अलग-अलग राशियों पर अगले एक महीने तक रहेगा और इसमें भी मिथुन, तुला और कुंभ राशि के लोगों को सबसे ज्यादा सावधानी और सतर्कता की आवश्यकता रहने वाली है। अब जान लेते हैं धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि के लोगों का दैनिक राशिफल। धनु राशि, करियर में सफलता मिलेगी, ऑफिस में मान सम्मान मिलेगा, धन की प्राप्ति हो सकती है। पीपल के वृक्ष में जल अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। मकर राशि, स्वास्थ्य में सुधार होता जाएगा, परिवार में खुशहाली आएगी, शिक्षा में सफलता मिलेगी। खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। कुंभ राशि, तनाव से बचाव करें, करियर में लापरवाही ना करें, खान पान में सावधानी रखें। शनि मंत्र का अगर जप कर लें तो दिन की मुश्किलें बहुत हद तक कम हो जाएंगी। मीन राशि, रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा, स्वास्थ्य में आपके सुधार होगा, करियर में लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। ये तो रहा बारह राशि के लोगों के लिए आज का दैनिक राशिफल। अब जान लेते हैं क्या है आज का उपाय।
आज प्रातः काल एक लोटे जल में जरा सा काला तिल मिला करके सूर्य भगवान को जल चढ़ाइएगा। इसके बाद अपने पूर्वजों से, अपने पितरों से कृपा की प्रार्थना करिएगा। अगर आज सुबह सुबह या दिन के समय में आप ऐसा करते हैं तो दिन भर के कार्यों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी। तो आज का दिन आपके लिए शुभ हो, मंगलमय हो, इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak app और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।